नमस्कार दोस्तों वेलकम बेक टू करेंट एक्स्प्रेस हम स्टार्ट करने वाले हैं यहां पर पॉलेटी मैं जो बुक फोलो कर रहा हूं है एम लक्षमिकान बट यह बुक थोड़ी सी कॉंपलिकेटीड है अगर आपको पढ़ने में दिक्कत होती है तो पहले यह लेक्चर देखिए उसके बाद शायद आपको वो बुक जादा अच्छे से समझ में आए ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं ठीक है तो थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैक्ग्राउंड देख लेते हैं क्या है कि 1600 में चाटर जो है जो है वो मिल जाता है सिंपल जीबाद किसको ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी को ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी को चाटर मिल गया किसकी तरफ से रानी की तरफ से कुई अलिजाबत के तरफ से मिल गया और उनको बोलागे कि आप ना इस्ट इंडिज के अंदर मतलब कि आप क्या कर सकते हो ब्रिटेन के इस्ट में कहीं पर भी जाके trade कर सकते हो, कोई आपके ओपर tax नहीं, हम कुछ नहीं बोलेंगे आपको कि आपने क्या किया, क्यों किया, simple सी बात आप जाके कर सकते हो, ठीकिना, तो क्योंकि resources की कमी थी ना, ब्रिटेन के पास, भूखे नंगे थे यह, ठीकिना, इसी कारण से, ठीकिना, चलिए, त इसी के साथ भी मतलब की संधी कर रहे थी, ट्रीटी कर रहे थी, और उसके बाद, लैंड को एक्वाइर कर रहे थी, तो ब्रिटेन की पार्लेमेंट ने ये बोला कि इस कम्पनी को रैगूलेट करना पड़ेगा, क्योंकि अब इस कम्पनी के पास लैंड भी आ चुक है, तो उस लैंड को भी रैगूलेट करना पड़ेगा, भारत की लैंड को भी रैगूलेट करना पड़ेगा, तो कम्पनी को प्लस भारत की जो लैंड के इनके अंडर जो पीपल आये हैं, इनको भी क्या करना पड़ेगा, रैगूलेट करना पड़ेगा, तो उसके लिए बहुत सा करते हैं और यह पूछा है तो जाता ही है हर पेपर के अंदर चलिए सबसे पहले देखो सबसे पहले क्या है कि जो यह लेजिस्टेशन का प्रोसीजर रहना इसको दो हिस्सों में बाटा गया कंपनी रूल एंड क्राउन रूल ठीक है कंपनी रूल रहता है 1773 से लेके 1858 तक क् कंपनी को हटा दिया जाएगा उसकी जगा पे क्राउन रूल आ जाएगा ठीक है क्योंकि 1857 में क्या हो चुका है रिवोल्ट हो चुका है ठीक है तो स्टार्ट करते है सबसे पहला चीज क्या आता है रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 इसमें क्या क्या गया इसको किसको कंट् Kal expansion घ्या आनिजिया सेंटर से किस के हारा गोवर्णर कि बढर किया जाएगा ना जो गवंपादी दी गई गई कर्याश पादी लोर क्योंकि बाकी के सभी गोवर्णर कोर्णर्प गल कि इसफोर ओवर्णर ऑफ बन जा Duch इसी कारण से इसको क्या दे दी दी उपाधी दे दी गई गोवर्णर जनरल ओफ बेंगाल की इसके बाद क्या क्या गया कि गोवर्णर जनरल क्योंकि अब इसका काम बढ़ चुका है तो इसी कारण से इसके एक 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 काउंसिल बना दी गई और उस एक्जिकूटी और इसमें क्या है कि एस्टैब्लिश किया गया है सुपरीम कोट कब 1974 के अंदर कहां पर कलकलता के अंदर एंड इसमें एक तो चीफ जस्टिस थे और बाकी कों थे तीन जजी थे ठीक है अब इसमें एक और चीज बोली गए क्योंकि करप्शन हो रहा था तो इसी कारण से बोल आगे कि इसको ब्रेतिश परलियमेंट को बताएंगे कि बहिंच्ट जू आता है व आता है लो वात हैं सिंपल्सिबाल इसमें क्या बोला गया कि जो गवंडरा रोले तो हमसे काम सवक्तार लोग कि लेना बीद्न को देते हैं, simple sabatic है, वो गलत हो जाता है, तो supreme court की तलवार तो हमारे उपर लटक गई, हमें तो डर रहेगा कि भाईया ये काम करें या ना करें, उससे बढ़िया बोलेंगी कि हम वो काम करते हैं, इसी कारण से क्या हो कि governor general उसकी council को और या फिर servant of company को क्या है कि supreme court के jurisdiction से बाहर कर दिया गया, और जो revenue matter है, वो भी exclude कर दिये गए कि इसके supreme court के jurisdiction से, और एक और चीज़ और बोली गई कि, जो inhabitant tackle करता कि वो सब किसके अंदर आएंगे, supreme court के jurisdiction के अंदर आएंगे, ठीक है, और एक और चीज़ और बोली गई इसके अंदर कि जो appeal है, provincial court से, वो कहां पर जाएगी सिधा, governor general की council के पास जाएगी, और governor general की council regulate करेगी, regulation मना सकते है किसके लिए, provincial court के लिए, provincial council के लिए, और जो governor general थे इस टाइम पर जब यह लाया गया, तो वो थे वारन हास्टिंग थे, चलिए, पीट सिंडे अक्ट आता है, 1784, पीट सिंडे अक्ट क्या बोलता है, देखो, अब क्या है कि यहां से double government की start होती है, double government का मतलब दो बोड़ी बन गई है, commercial function देखने के लिए तो बन ग कर दिया गया, ठीक है, board of control, जो है, supervise करेगा किस चीज को, operations को, कौन से operations को, civil and military operation को, simple सी बात ही है, ठीक है, और इस act में पहले बार बोला गया है, जो के company की जागी ही रहना, company की जो territory है, उसके ओपर हक किस का है, British government का है, simple सी बात ही है, यहां से समझ जाना चाहिए था, हमको इनके इरादे, ठीक है, British government जो है ना, उसका full control रहेगा, किसके company के affair पूरा control में, company को पूरा, tightly control किया जा रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा corruption बढ़ चुका था, company के अंदर, ठीक है, और Pierce India Act जब आया, उस टाइम पर governor general कोन थे, Warren Hastings थे, आपको यह पता होना चाहिए, चलि ली आया, सबसे पहले देखो, किस ली आया, जो कॉन्वैलिस जी है, उनको लाना था, इंडिया के अंदर, तो उन्होंने बोला, मेरी दो डिवान है, उसको मान लो, मैं इंडिया चला जाओगा, ठीक ना, उन्होंने बोला, सबसे पहले बात तो, कि भहीया, जो मेरी council है, ग आपको नहीं माननी है, अपनी council की बात, तो आप मत मानो, तो override power दे दी गई, और बोला गया, कि, कॉन्वैलिस ने बोला, कि यह जो आर्मी रहीगी, सिंपल जी बात, उसका chief मैं रहूँगा, कमांडरीन चीफ, CIC, कौन रहेगा, मैं रहूँगा, सिंपल जी बात, तो वहां Charter Act of 1793 आता है, Charter Act of 1793 जो आता है, इसने क्या किया, जो override power थी, किसकी governor general की और governors की, उसकी बढ़ादी किसको, सभी governor general और governors को दे दी, सिंपल सी बात, जो कॉन्वैलिस को power मिली थी, कि आपको अगर मन करें, कि आपको नहीं माननी है बात, अपनी council की, तो आप मत मानो, सिंपल किसने क्या माननो, क्योंकि इनको पता था, ब्रिटेंस को पता था, कि आगे जाके हमको councils के अंदर, legislative council बनानी पड़ेगे, executive council के अंदर, इंडियन को लाना पड़ेगा, तो इससे पहले ही ये power दे दी गए इनको, कि आपने अगर अपनी council की बात नहीं माननी है, तो मत मानो, ठीके न, तो मोर पावर दे दी के गवर्नर जनरल को कि control कर सके वो किसको presidencies को, सभी presidencies को, और extend कर दिया trade monopoly किसकी British East India Company की कितने साल तक, 20 साल तक, ठीके न, जो commander in chief, मतलब की, मतलब की commander in chief है, ये बोला गया कि वो जरूरी नहीं है कि गवर्नर जनरल काउंसिल से जरूरी नह प्रिक्टिड हो, ठीके न, और जो staff है, simple si ba, ठीके न, जो staff है, और simple si ba, ठीके वो कहां से pay होगा, वो होगा, इंडियन revenue से pay होगा, किसका, British government का, और जो ये लग रहे है, simple si ba, सब Indian revenue से पैसा जाएगा, ठीके न, अब इस टाइम पर, governor general कोन थे, simple si ba, वो थे, zone shore थे, चलिए, next act पर चलते हैं, next act क्या बोलता है, charter act of 18-13, क्या बोलता है, इसने abolish कर दिया क्या, trade monopoly, लेकिन, इसने abolish तो कर दिया, trade monopoly, किसके कहने पर, वहाँ पर, who Allah मच रहा था, कि सभी companies बोले, liberal की सरकार बन गई थी, वहाँ पर, ठीके, तो वहाँ पर सभी companies बोल रही थी, कि भईया, यह, आपने यह monopoly क्यों दे रखे है, simple सी बाद, British East India Company को, हम भी तो है, हम करेंगे trade भारत में जाके, तो, trade monopoly abolish कर दी, लेकिन, British East India बोला, जनाब, हमने आपको इतना loot, loot के दिया, इतना, जो है, वहाँ के लोगों को किया है, थोड़ा सा लिहाज रखो, तो, उन्होंने क्या क कि जो T है, और जो trade with China है, वहाँ पर monopoly जो है, किसकी British East India Company की बरकरार रखे है, ठीक है, आप जो है, आपको बरकरार रखते हैं, ठीक है, और इसमें बोला गया है, कि जो company की territory है, उसके ओपर किसका आधिपत्य रहेगा, British का रहेगा, जो British है, आखरी में जो rulers है, कोन है, British है, simple चीबार ठीक है, company तो ऐसे ही रूल कर रही है, हमारे कहने पर रूल कर रही है, ठीक है, अब क्या है कि जो अलोग किया गया है, कि क्रिश्चन मिशनलिस को, अब क्योंकि यह मानते थे, white man's burden में, white man's burden क्या बोलता है, कि भाईया, यह जो जितने भी dark color races है, या फिर colored races है, यह स बाड़ियों को खाना मनाना, simple चीबाटिक है, तो इन्होंने बहुत बाद में सीखा, डैली केसी क्या होती है, इन्होंने बहुत बाद में सीखा, तो यह हमको सिविलाइस करने आ रही थे, Christian Missionaries, simple सी बात ही है, इन्होंने spread किया, देखो Christianity के साथ कोई बुराई बात नही है, लेकिन इनके पीछे जो हमें सीविलाइस करने की मान सिकता है, उस मान सिकता के खिलाफ हुमें, ठीक है, spread किया इन्होंने Western Education, simple सी बात ही है, ठीक है, Western Education का मतलब यह नही है, कि हमें बढ़के पढ़ा दिया, हमें अनलाइटन कर दिया नहीं, इन्होंने इतना ही पढ़ाया हम जितना इनको जरूरत थी, simple सी बता है, इनको कलरक की जरूरत थी, और इन्होंने हमें हमारी Education सिस्टम को कलरक वाला ही बनाया, ठीक है, आज भी जो हमारा Education सिस्टम है, वो इस भी बात का फूरूफ है, कि हमारी Education सिस्टम पे analysis पे कम, और cramming पर जादा दिया जाता है, नंब यहां पर पैसा निकलना चाहिए, यह बात थी, अब यहां पर Governor General कोन थे, the Markuse of Hastings थे, यह Markuse of Hastings अलग है, वारन Hastings से, यह याद रखिएगा, ठीक है, next is Charter Act of 1833, यह final step था था तो वाट सेंटरलाइजेशन, ठीक है ना, Governor General of Bengal को बना दिया है, Governor General of India, और इसके अंदर Civil and Military Power को सिंपल सी बात, जितनी भी Governor से पास, Governor of Madras और Governor of Bombay के पास, जो legislative power थी, वो सारी छिनली गई, अब laws को एक्ट बोला जाने लगा, पहले regulation बोला जाता था, East India Company, एक प्योर्ली administrative body बन गई, कहां वो commercial body थी, अब हो गई, प्योर्ली administrative body, बोला गया कि हम ना, open of, open competition, जो है, civil services में, जो है, वो introduce करेंगे, लेकिन court of director ने बोला, भहिया, अब तुमने हमारी जो है, वो trade भी छीन लिया, कम से कम हमारे बच्चों को यहाँ पर service तो करने तो, अगर आपने open competition कर दिया, ठीक है, अगर आपने open competition कर दिया, यह race ऐसी है, इंडियन race ऐसी है, कि यह four डालेगी, तो प करेंगी, simple सी बात, हमारे बच्चे कहां survive कर पाएंगे, ठंड इतनी होती है, पढ़ वैसी नहीं पाते, नींद वैसी आती है, उनको, ठीक है, तो नहीं survive कर पाएंगे, बात हमारी मानी है, कि अभी थोड़ा से इसको delay करेंगे, हमारे बच्चों को थोड़ा सा, बनने दीज अब 20 साल तक वेट किया गया, तो Charter Act of 1853 आया, इसमें क्या किया गया है, जो legislative function है, और जो executive function है, वो separate कर देगे, मतलग कि legislative function के लिए एक separate council बनाएगे, जिसको बोलते है legislative council, और इसमें कितने member डालेगे, छे member डालेगे, और इस legislative council में local representation जो है, अशूर करी गई, क्योंकि एक member हर एक provincial government से आ रहा था, मदरास से, बंबे से, बंगाल से, आगरा से, अब जो open competition जो 1833 में introduce करना था, वो introduce किया गया, 1853 के अंदर, किसकी कहने पर, मकॉले committee, मकॉले committee ने बोला, कि भहिया, open competition जो है न, वो ला दो, अगर आप open competition नहीं लाए, तो revolt होगा, simple सी बात ही है, ठीक है, ठीक है, extend किया गया company rule को, लेकिन इस time पर time जो है, specify ने की है, simple सी बात ही है, ठीक है, और जो governor general of India थे, वो कौन थे, डल, हाउजी थे, अब क्या है कि revolt हो चुका है, revolt होने के बाद, ब्रिटिश ने, ब्रिटिश गोर्मेंट ने, ब्रिटिश पार्लिमेंट ने बोला है, क ड्रेक्टली रानी करेगी, ड्रेक्टली राजा करेगा, ब्रिटिश क्राउन करेगा, तो रोयल, जो king होता है, उसके ले इस्तमाल होता है, रोयल, और king का जो नीचे काम करता है, उसको बोलता है, wise roy, तो यहाँ से एक उपादी निकली, wise roy क्योपादी, so, जो governor general of India था, उसक 1958, अब यहाँ पर हमको सपने दिखाए जाएंगे, बोला जाएगा, भहिया, रोड ऐसी बना दी जाएगी, आपके यहाँ, आपने सोची ना होगी, भहिया, आपको इतनी लिबर्टी दे दी जाएगी, आप हमारे मुँपे चाटे मार लो, हम कुछ नहीं कहेंगे, आपको, हम आपको ऐसा गवन करेंगे, कि आपने देखा नहीं होगा, इतना दूद की नदिया बहेंगे इंडिया के अंदर, लेकिन हुआ क्या उल्टा हुआ, फिर माइन साही, अंडर डाला गया लोगों को, लिबर्टी जो है, प्रेस की लिबर्ट बिल, सिम्पल सी बाठी के ना, जो प्रेस के उपर जो पावंदिया लगाई गई, सब कुछ उल्टा हुआ, सिम्पल सी बाठी के ना, तो रिवोल्ट होता है, इसको बोलो जाता है, एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस, सपने दिखा रही है, हम देख भी रहे हैं, उस टाइम के लोग देख भी रहे हैं, हकिक जी जी होगे, ठीक ना, खोलो अपना मेकडी भाए ठीक है, वाइसरो इफ इंडिया जो है, वो कौन मने, लोड कैनिंग मने, लास्ट गोवर्नेंट जनर इंडिया भी कौन थे, लोड कैनिंग थे, सिम्पल जी बाठ, एंड कर दिया गया, डबल गोर्मेंट, मतलों कि बोर् British Cabinet का मैंबर होता है, देखो, कैबिनेट में इंडिया के लिए पोजीशन डाल दीगए, कितना importance रखता है इंडिया, British के लिए, ब्रितिश के लिए, बिकौस अरे, ब्रितिया में रिसोर्स ही नहीं था ना, सिम्पल सी बाठ, रिसोर्स तो इंडिया, इंडिया को लूड कर तो Secretary of State of India British cabinet member था और जो क्योंकि यह Parliamentary form of government और जो cabinet member होगा responsible होगा कि इसको Parliament को simple सी बाद जो भी गलत होता है जो भी सही होता है सब इसको जवाब देना पड़ेगा और Secretary of State Secretary of State basically बाद कैसे क्योंकि एक सब्सक्राइब तो सारे काम नहीं कर सकता इसके council बनाएगी जिसका नाम रखा गया council of India और इसमें कितने मेंबर थे 15 मेंबर थे simple सी बाद यह ठीक है अब इंडियन council act of 1861 आया simple सी बाद ठीक है अब क्या बोला गया कि वाइसरोई की जो legislative council है जो बनाएगे थी सीब्सक्राइब तो यहां पर non official members को entry दी गई जैसे कि राजाओ बनारत सर्दिंकर राओ महराजाओ पटियाला ठीक है लेकिन इनका जो नोर्मल लोग है उनसे काफी हद तक दूर-दूर से कोई रिष्टा नहीं था क्या वो पीडित हैं क्या वो सोच रहें सर्दिंकर पावर है बोंबे और मदराज की जो की लेली कहीती सिंपल सी बात यानि की 1861 से डी सेंट्रलाजेशन स्टार्ट हुआ इनको पता लग गया कि इतनी डैवर्सिटी एं इंडिया के अंदर की एक लेजिस्लेशन से या फिस सेंट्रलाजेशन टेंडेंशी से इंडिया को गव पञब है अब क्या है कि एक और चीजब बॉली गई कि वाइसरो जो और वो रूल सकता है कांसिल के बिजनस बिजनस के अंदर कैसे बीजनस चलेगा कैसे कार्य होगा उसके टांस्यक्षन के लिए जो है वाइसरो रूल सकता है और optet हुआ portfolio system portfolio system का मतलब क्या होता है कि एक minister एक ministry मतलब कि उसको एक ही particular ministry से रिलेटेड काम करना है और ordinance making power भी वो आती है इंडियन जो लाइद का जो लाइफ है वो कितना रहेगा वो six month रहेगा और इस टाइम पर कौन소리 इंडियन एक्ट ओफ 1892 आता है क्या बोलता है इसने इंक्रीज कर दिया नोन ओफिशल मेंबर लेकिन फिर भी जो मैजोर्टी थी वो किसकी ती ओफिशल के थी सेंट्रल लेजिसलेटिव जो एसेंबली है उसके अंदर बेस्टी बात क्या है कि जो रिप्रेजेंटेशन है वो होने लगी किसकी सिंपल जैसे की प्रोविंशल लेजिलेटिव काउंसिल के मेंबर जो चुनके आते थे ठीक ना और उसके बात बंगाल चेंबर ओफ कॉमवर् आप ना क्या कर सकते हो 1892 में डिसकस कर सकते हो बजट को भाया ऐसा इतना पैसा क्यों है क्या है ठीक ना और सिस्टम वजट कब आया था 1860 में इंट्रड्यूज हुआ था ठीक है आप कोश्चन पूछ सकते हैं आपने ये बात चीज जो है लागू करी इतना पैसा जो है सिं क्यांटी कोश्चन नंपुछ सकते हो ऊस्ते ठीक है आप तो अगर एक्जुक्यूटीव का मन है कि वह जवाब देना चाहता है तो जवाब देगा नहीं देना चाहते था वह बोल देगा कि मेरा मुन्द नहीं है जवाब देने का सिंपल थीबाटी ना बस आप एडर्रस क इसका इस्तमाल हुआ था, नोमिनेशन वर्ड का इस्तमाल हुआ था, और इस टाइम पर वाइसरोई कोई थे, लैंस डाउन थे, और अभी आपको मैंने करेंट अफेर पढ़ाया था, कि लैंस डाउन टाउन ने देराद उनके अंदर उसका नाम चेंज करकर क्या रखा जा रह इस लेक्चर खतम होने के बाद, अब आता है इंडियन काउंसिल एक्ट ओफ 1909, इसको बोलते हैं मोर्लो मिन्टो रिफोम, ठीके ना, मोर्ले कोन थे, सेकेटरी ओफ स्टेट थे, मिन्टो कोन थे, वाइस रोई थे, सेंट्रल लेजिलिटिव काउंसिल को जिसके अंदर 16 मे रेलवे सुख रहें सो करोड दे दिया, तो क्यूं दी और उसने बोला कि हम को इस इस चीज के जरूत थी, और आप सामने से पूछ लो आपको इस ही चीज की जरूरत थी पर क्यूं थी इस चीज की जरूरत तो पहले आप उसके बाद भी जवाब के बाद भी कोशन नहीं पूछ पाते थे लेकिन अब आप पूछ सकते हो अब आप रेजोलूशन भी ला सकते हो बजट के उपर अगर आप बजट से सटिस्फाइब नहीं हो सिंपल रेजोलूशन निकाल सकते हो कि आम नोट सटिस्फाइब दी बजट ठीक है वाइसरोई और जो गोवर्नर एक्जेकुटी काउंसिल है ना उसमें एंटरी होने लगी कि इंडियन्स की वाइसरोई की जो एक्जेकुटी काउंसिल है उसमें सबसे पहला जो मेंबर गए वो थे सटेंदर परसाथ सीना जो की लो मेंबर थे ठीकिना यहां से आता है सेपरेट इलेक्टरेट का खंजब क्योंकि 1906 के अंदर मुस्लिम लिग बन चुकी थी मुस्लि तोड़ेंगे 1947 में आके तोड़ेंगे तो सेपरेट इलेक्टरेट उनको बोलता है पहले आप ऐसा करो एक कड़ी तोड़ने की कड़ी ठीकिना इंडिया और हिंदूस और मुस्लिम में दिवार लाते हैं तो को बताया गया कि यह तो हिंदू की सभा है मुस्लिम लीग बनी म कि आपको सेपरेट इलेक्टरेट दे देंगें आप बृटिश के जो भी हक्की अवाजाए वो लड़ो ठीकिना यह बिचारे मुस्लिम क्या है विचारे यह उनकी बात में आ गए उन्होंने ठीक है भाई या हम ऐसा करते हैं कि सेपरेट इलेक्टरेट मान लेते हैं तो इस एक्ट के अंदर मुस्लिम्स को separate electorate दे दिया गया जाने कि यहां से पहली बार legalized हुआ communism इंडिया के अंदर इसी कारण से लोड मिन्टों को father of communal electorate भी बोलते हैं ठीक है separate representation दी गई ठीक है किसको legislative council के अंदर corporation को corporation को chamber of commerce को universities को and जमीदार को यह था Indian council act of 1990 फिर आता है government of India Act 1990 इसमें क्या था देखो अब एक और लोली पूप आया इंडिया के पास ठीक है ना जैसे 1858 में आय था government of India Act 1858 में जो बोल रहे थे हम तो बढ़िया government बना देंगे बढ़िया यह सब कर देंगे भहिया ठीक है अब बोला कि हम responsible government लाइंगे responsible का मतलब क्या है कि accountable government लाइंगे मतलब कि अगर जो भी स्टैप होगा उसका एक जवाब होगा आपके बास gradual पर ऐसा होगा पर gradual होगा धीरे-धीरे होगा मतलब 100-200 साल ओर लग जाएंगे जब तक हम आपको पूरा लूट नी लेते तो हम दे देंगे simple शीबाट अब नाइटीन नाइटीन में गांदी जी भी आ चुके थे सत्य गरह सिंपल सी बाट बहगा सिंग की जी भी active थे सुभाज अंदर बोस भी active थे बीटी से जीना हराम हो गया था ठीक है न तो basic सी बात यह है ठीक है उन्होंने बोला कि भाई यह ऐसा है कि हम ग्रेजुवल रिस्पोंसिबल गोर्मेंट लाएंगे और गोर्मेंट ऑफ इंडिय एक नाइटीन नाइटीन आया थोड़े से यह जो मोड़ेर्स थे वो खुश हो गया और यह एक्ट कब बाया फोर्स में 1921 के अंदर आया और इसको बोलते म अब इसने क्या किया जो कमुनल रिप्रेजेंटेशन जो की मुस्लिम्स को मिली थी सेपरेट एलेक्टरेट के रूप में अब क्या कि वह एक्ट के अंदर सेंट्र पबिक सर्विस कमिशन की जो है स्तापना रखी गए 1926 के अंदर इसको दो हिसों में बाटा गया सेंट्रल स क्या सेथ कि अतो प्रोविंस लेवल पर किया हुआ कि डायार कि इंट्रीवीमस करी को यह क्विपल्च में बाटा गया तो इस कारहिए प्रोविंस संदर डायार की आई ठीक है जो transfer subject थे वो तो दिये गए governor प्लस उसके minister को और जो result subject थे वो दिये गए किसको governor प्लस उसकी है ना जो council थी simple सी बात उसको दिये गए ठीक है ना governor general इन council को ठीक है तो basic सी बात क्या है कि transfer subject तो governor और उसके minister इस्तमाल करेंगे और रिजर्व सब्जेक्ट जो governor general वो अपनी council ठीक ना उसकी वज़े से जो है government of India 1999 वे क्याया दो houses बने इंडिया लेजिलेटी काउंसिल मतलब कि एक तो अपर हाउस एक जो है लोवर हाउस यानि कि यहां से स्टार्ट होता है bicameralism का जो है वो चीट ठीक है डिरेक्ट इलेक्शन जो है वो इंटेड्यूज हुआ लेकिन यह फिर भी था limited franchise पे लगभग लगभग दस परसेंट के करिक परी दिएस को फ्रेंचाइज जो है कि रइड़ ड्रवोड्ग जो होगा जो छे मैंबर थे वाइस रोई की एक्जेकुटिव में जो छे मैंबर थे उसमें से जो तीन होंगे अब बोला गया कि वो क्या होंगे इन्दियन होंगे अब सेपरेट कर दिया गया है profilisial बजट को किसे central budget से simple सी बाइट यह है मतलब की decentralization हो रहा है ठीकि ना और बोला गया है कि हर 10 साल बाद हम क्या लेके आएंगे statutory commission लेके आएंगे अपनी रिपोर्ट कभ सब्विट करते हैं 1930 में सम्विट करती है साइमन कमीशन में कितने मैंबर थे सेवन मेंबर थे सिंपल सी बाइट ना चेर मैंन कोंने इसके सर्ट जोन साइमन थे और दूसरे मैंबर कोंने क्लिमेंड एटली है है Palis ठीक ना हरी लेवी लोसन एडवर्ड केड़गन वर्नोन हार्ट्षोन जोर्ड लेन फोक्स एंड डोनाल्ड हावर्ड ठीक है रिकोमेंडेशन क्या क्या थी इसकी इसने बोला कि अबुलिश कर दो डायार की सिंपल सी बात वो भी कर दी गए प्रोविंस लेवल पर तो लेकिन सेंटर लेवल पर इंट्रड्यूस करेगी आगे आपको मैं पढ़ाऊंगा ठीक है एस्टैब्लिश किया गया फैडरेशन लेकिन यह कभी आया ही नहीं फैडरेशन क्योंकि जो यह थे प्रिंसिस थे और प्रिंसली स्टेट थे इन्होंने आने से मना कर दिया फैडरेशन के अंदर इननों इसमें बोला कंटीनू रखना चेकर रिप्रेजेंटेशन क्योंकि भारत की सोसाइटी डिवाइडर जितना डिवाईडर सोसाइटी रही उतना बढ़िया है सिंपल सी बात इक है इसके बात क्या है कि साइमन कमीशन के कहने पर ही त्री जाँने तही बुलाए तो उस टाइम पर वाइसरोई कोन थे सर लोर्ड एर्विन थे ठीक है इसके बाद कम्यूनल अवोड आता है 1932 के अंदर कम्यूनल अवोड कोन लेका आया राम से मैग्डोनेल्ड है ना यह इसको स्कीम ओफ रिप्रेजेंटेशन और माइनोर्टी भी बोलते हैं ठीक है separate electorate एक्टेंट कर दिया गया depressed classes को separate electorate लेकिन गांधी जी बोले मेरे होते हैं तो मैं यह नहीं होने दूँगा किया और बोला गया कि हम क्या करेंगे हिंदू जोइंट इलेक्ट्रोड जो है ना उसमें से ही ना जो सीट्स है ना वो किसके लिए यह जो स्केडूल कास्ट है बेकवर्ड क्लासीज है इनके लिए fix कर देंगे simple सी बाठीक है तो ब्यारम बेट कर मानगे इस बात को और जब बोलागे कि हम completely responsible government भाया ऐसी government अगर हम खास्तिय है तो इसके पीछे भी reason देंगे हमें बुखार क्यों है इसके पीछे भी reason देंगे simple सी बाठीक है क्या ऐसा था असली में ऐसा तो नहीं था ठीक है simple सी बात यह है ठीक है कोई responsible government नहीं आ रहता सब यह दोका था ठीक है इसमे सब्जेक्ट को डिवाइड किया गया फैडर लिस्ट में प्रोविंशल लिस्ट में अन कंकुरेंट लिस्ट में अब क्योंकि वह था simple सी बाठीक ना साइमन कमीशन बोल गई थी कि साइमन कमीशन ने बोला था कि आप डायार की खतम कर दो कि डायार की बहुत घटिया जो है रिसपाणिबल गवर्मेंट जो है बोला गया कि वह फैले में इस पोल्म गवर्मेंट आ गई प्रों मीशन में लिस्ट वाणते हो गल्रमेंटमोंसट है अगर वहां पर कुछ भी मतलब की क्या होते देखो ध्यांद करदी देख ना कि है अगर कौई बीस टैप लेग यह कि उनको क्या करना है कि जवाब देना है 1937 में इस चीज को इंटर्डूस किया गिया और 1939 में इसको डिसकंटिन्यू भी कर दिया यहां से देखो ना इनकी दोगलापन देखो यहां से कि बोल रहे हैं कि हम ना completely responsible government लाएंगे और जब प्रोविंसे इंट्रूस किया दोसालमिन का जीना हराम कर दिया simple sabatic ना रहाद तो इन्होंने क्या किया कि 1989 में डिसकंटिन्यू कर दिया उस चीज को तो सोच रहो कि जब यह प्रोविंसे पर डिसकंटिन्यू कर दिया उन्होंने लगा कर तो क्या यह संटर लेवल पर लाने वाले थे नहीं लाने वाले थे simple जी बाटिक है जो रेजिडोरी पावर है वो किसको दे दी गई वाइसरोई को दे दी गई बाइकेमरल लीजम आया कहां पर छे से मतलब 11 प्रोविंसी थे उसमें छे जो प्रोविंसी से उसमें बाइकेमरल मतलब कि लोवर हाउस जो है वो बनने लगे कॉमिनल रिप्रेजेंटेशन फिर से एक्स्टेंट कर दी गई सुप्रीम उसको स्केडूल कास्ट को दे दी गई व्यूमन को दे दी गई लेबर्स को दे दी गई जो काउंसील ओफ इंडिया थी ना वाइसरोई कि उसको बोलिश कर दिया गया उसकी जगह पर आया टीम ओफ एडवाइजर जो फ्रेंचाइज था मतलब की राइट वोट था वो एक्स्टेंट करे दिया गया 10 परसेंट ऑफ दे पॉपुलेशन बोला गया कि हम आर बिया क्यों स्तापित करेंगे और अभी भी चल रहा है तो फैडरल पबिक सर्विस कमिशन हम जो है वो स्ता स्तापित करेंगे 1937 में यह हुआ भी और उस टाइम जब यह गोर्मेंट ओफ इंडिया आक्ट 1935 आया उस टाइम पे जो वाइस रोय थे वो कौन थे वाइस रोय लोड वेलिंग्डन ठेट किया अब भारत होने वाला है अजात सत्यागरा है सब कुछ अपनी चरम सीमा पर सब्सक्राइब वर्ल्ड वर टू के बाद एकनोमिक रैश हो चुकी है नाइंटी ठीट नाइंटीन से लेके 1945 तक ब्रिटेन किसी हालत में नहीं है कि इंडिया को कैसे गोवन किया जाए इसी कारण से उनकी लाचारी है कि उनको इंडिपेंडनेंस एक्ट मतलब कि इंडिया को इंडिपेंडनेंस करना पड़ रहा है ठीक ना इंडिया इंडिया इंडिपेंडनेंस का बात है अगस्ट 15 1947 पाकिस्तान 14 अगस्ट 1947 इन्होंने एक दिन पहले कर लिया बोल रहे थे कि हम तो पहले इंडिया से आगे जाएंगे इंडिया से इतने आगे गए कि पकड़ न इंडिपेंडेंट डॉमिनियन बने इस Act के अंदर एक बना इंडिया एक बना पाकिस्तान प्रता नहीं क्यू बना दिया प्रेटर साहिं में यह पर्संट रिसॉर्स भाट सिर्ण के ठीक है राइट तू अब इंडियन इंडिपेंडेंस अक्ट में क्या बोलागा कि दोनों ड असेंबली बनेगी 1946 के अंदर और रिपील कर देगी कोई भी एक्ट अगर उसको लगेगा कि यह एक्ट इंडिया के यह जाने हैख ऑलिश् कर दिये सेक्री ऑफ स्टेट और ट्रांसफोर कर दिये के उसके संट के फंक्षट डॉध जो सेक्रिट्री स्टेट जो को मनवेल्थ घिलैगे। दिए के प्रिंसिली स्टेट ये दिया गया कि प्रिंसिली स्टेट जो है या तो जोइन करे पाकिस्तान को या तो जोइन करे इंडिया को या तो रहे फ्री मैक्सिमम ने सोचा कि हम फ्री रहेंगे लेकिन आक्रीमन को जोइन करना पड़ा इंडिया और पाकिस्तान कोट के ना नोमिनल हेड रहेंगे ठेक ना थे किया रहेंगे और क्या होग गया अपने उसे टाइटल हटा दिया आपटरेंडिया का टाइटल हटा दिया ठेक नौर्मली वक करेंगे उनको उतनी पेगार मिलेगे नहीं जách और नहीं जाएगा कर दो फॉर्स्ट इंडियन गोवर्न जेनरल कौन मने सी राज़ा अपालचारी और फॉर्स पीकर कोन थे जीवी मावलंकर थे और फॉर्स चेरिमन कोन थे एस राधा कृष्ना ठीकिना तो इंडियन इंडीपेंडेंटेस से भारत को मिल जाती है इंडीपेंडेंस इसके बात क है कि हमारी जो constituent assembly है ना वो constitution मनाने लग जाती है the making of constitution next lecture होगा the making of constitution of India तो यहाँ पर यह जो chapter है यह यहीं पर समापत होता है आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा देखते रहे हैं बार-बार देखें इस chapter को बड़ी easy bullets point में मैंने आपको explain किया है इन सब acts को आई होप आपको समझ में आया होगा आशा करता हूँ आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे skip नहीं करेंगे यह भी आशा करता हूँ कि आप channel को like करेंगे share करेंगे subscribe करेंगे प्यूष ठाकूर signing off जै हिन जै भारत